अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं Noman Kamboh और आप देख रहे हैं YouTube channel Noman Kamboh vlogs. दोस्तों, आज हम अपने एक दोस्त की सोलर टरबाइन पर आए हैं। आपको मुकम्मल टरबाइन का विज़िट करवाते हैं, आपको दिखाते हैं कि इस पे कुल कितनी इन्वेस्ट की है इन्होंने और इसकी माहाना या डेली बेस पे कितनी इनको आमदन हो रही है, कितना ये कमा रहे हैं। तो सबसे पहले जिन दोस्तों ने हमारा YouTube channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली हमारा YouTube channel subscribe करें और फिर करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। दोस्तों, ये 28 solar panels पर मुश्तमिल ये टरबाइन है, छोटी टरबाइन है, 4 इंच का पाइप है जिसका। हम आपको ये solar motor चलाकर भी दिखाएंगे कि इसका पानी कितना है। 4 इंच का पानी, मतलब 4 इंच के पाइप का पानी कितना होता है और इसकी जो है ना पानी की एवरेज कितनी है, मतलब एक घंटे में ये कितनी जगह जो है ना सैराब करता है या एक एकड़ पे कितने घंटे लगाता है सैराब करने में, वो हम आपको मुकम्मल जो है ना इसके बारे में बताएंगे। वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना है, एंड तक देखना है। तो दोस्तों, ये 555 वाट की एक सोलर पैनल है और 28 सोलर पैनल पर मुश्तमिल ये टरबाइन है, छोटी सी टरबाइन है, क्योंकि जो फुल बड़ी टरबाइन होती है आम तौर पे 6 या 7 की होती है, 5 की टरबाइन भी बड़ी होती है, लेकिन 6 या 7 इंच की जो होती है, जिसका पाइप होता है 6-7 इंच का, वो बड़ी टरबाइन होती है और उसको प्रॉपर टरबाइन तकरीबन 6 या 7 इंच की होती है। ये है अपनी फसल के लिए, अपने रकबे को सैराब करने के लिए। तो इस दोस्त ने अपने रकबे के लिए ये लगाई है, लेकिन गर्मियों में जो है ना सूरज की तपश ज़्यादा होने की वजह से, दिन बड़े होने की वजह से ये अपने रकबे को काश्त करने के साथ साथ कुछ ना कुछ इसका पानी सेल कर लेते हैं। मतलब फ़ी घंटा के हिसाब से ये किस रेट में सेल कर रहे हैं वो भी आपको बताएंगे। ये हमारे दोस्त घर पर नहीं थे तो हमने ख़ुद ही solar motor चलाई, सारा विज़िट ख़ुद ही किया, ख़ुद ही वीडियो बनाई। मतलब हम उनसे कुछ भी नहीं पूछ सके क्योंकि उनके साथ फ़ोन पे बात हुई थी तो उन्होंने कहा कि इस पे इतनी लागत है, ये सारा कुछ उन्होंने बता दिया। तो उन्होंने कहा मैं मसरूफ़, आप ख़ुद वीडियो बना लें। तो हमने ख़ुद वीडियो बनाई, ख़ुद चलाई। अगर हमारे दोस्त होते तो हम आपको जो है ना उनका इंटरव्यू सुनाते और वो आपको ख़ुद बताते। तो दोस्तों, ये आप चेक कर सकते हैं, ये 28 सोलर पैनल पर मुश्तमिल है, 555 वाट की एक सोलर पैनल है। और जब इन्होंने ये सोलर पैनल ख़रीदी थी उस वक्त एक सोलर पैनल का रेट 32,000 रुपये था। तो ये कुल मिला के 28 सोलर प्लेटों का तकरीबन ये 9 लाख अमाउंट बनती है, तकरीबन 5,000 कम 9 लाख। तो 9 लाख इसका ये ख़र्चा है। और जो इनके नीचे फ्रेम बने हुए हैं, फ्रेम का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि अक्सर हमने देखा है कि सोलर पैनल को एक ही रुख पे रख दिया जाता है। वो फ़र्स्ट टाइम भी हल्का हल्का पानी होता है, पहली बात है फ़र्स्ट टाइम चलती नहीं है, जब सूरज बिल्कुल तुगयानी पे आ जाता है तो फिर टरबाइन चलना स्टार्ट होती है। तो जब सेकंड टाइम होता है तकरीबन 4 बजते हैं तो फिर solar motor जो है ना रुक जाती है। इसलिए इस भाई ने जो है ना ये फ्रेम का बंदोबस्त किया है। ये आप वीडियो देखते रहें, इन्होंने फ्रेम का बंदोबस्त किया है। फ्रेम काफ़ी महंगे लगे हैं, 4 प्लेटों के लिए एक फ्रेम है और एक फ्रेम इन्होंने 25,000 रुपये में बता रहे थे, तकरीबन 25,000 रुपये लग गए। बड़ा फ्रेम है और मज़बूत फ्रेम है, अच्छा फ्रेम है। तो उसके बाद इन्होंने इसके आगे जो है ना जहाँ पे इसका पानी गिरता है वो जगह बड़ी ज़बरदस्त बनवाई है। काफ़ी बड़ा हौज़ इन्होंने बनवाया है। हौज़ के बाहर उन्होंने 4 दीवारी बनवाई है। 4 दीवारी के साथ जो है ना खूंटियाँ लगाई हैं। मतलब ये इन्होंने एक शौकिया प्रोग्राम किया है। इधर ये नहाने के लिए प्रोग्राम है, फैमिलीज़ के नहाने के लिए भी, इसलिए इन्होंने बाहर से 4 दीवारी की है। बड़ा ज़बरदस्त जो है ना इनका ये प्रोग्राम है, बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम है। ये दरवाज़ा लगा हुआ है, ये नीचे सीढ़ियाँ आती हैं, ये 3 पाइप लगे हुए हैं, तो इनसे पानी बाहर जाता है, बाहर फिर आगे जो है ना फसल को सैराब करता है। एक पाइप नीचे लगा हुआ है, जब नहाना होता है, नहाने के लिए फैमिलीज़ आती हैं या दोस्त आते हैं तो ये नीचे वाला पाइप बंद कर देते हैं, ऊपर वाले से पानी गुजरता है और हौज़ काफ़ी जो है ना भर जाता है। तो इनका जो है ना जो फ्रेम बने हैं वो तकरीबन 1.75 लाख के फ्रेम हैं। तो 11 लाख की इनकी ये अमाउंट है। ये बता रहे थे कि 3 लाख रुपया इन्होंने ये हौज़, ये खाल, छोटी खालियाँ, ये सारा इनका इधर लग गया था। तो उसके अलावा जो है ना टरबाइन और इन्वर्टर सारा कुल मिला के इनका ख़र्चा जो है ना 20 लाख रुपए बन गया है। 20 लाख रुपए में बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम है। 4 की इनकी जो है ना टरबाइन है। हमने ये टरबाइन चलाई भी है, आपको चलती टरबाइन दिखाते भी हैं, एंड पे हमने चलाई थी। तो बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम है इनका। अपना जो है ना 12 एकड़ रकबा है, उसको सैराब करने के साथ साथ ये गर्मियों में काफ़ी हद तक जो है ना पानी सेल भी कर लेते हैं। तो 600 रुपये फ़ी घंटा के हिसाब से ये पानी सेल करते हैं। ये आप देख सकते हैं इसका पानी ये 4 की मोटर है, 4 का पाइप है, तो पानी ठीक है, काफ़ी है, क्योंकि सर्दियों के दिन है। हमने सर्दियों में वीडियो बनाई तो सूरज की पूरी तपश नहीं है और solar panel का रुख भी पूरी तरह जो है ना सूरज की तरफ नहीं था, फिर भी पानी ठीक है, ज़बरदस्त सिस्टम है। तो कोई भाई अगर जिसके पास गुंजाइश हो, इन्वेस्ट कर सकता हो, तो ये बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम है। इसके साथ मतलब 2-3 घरों का चूल्हा आसानी से चल सकता है अगर किसी के पास इन्वेस्ट हो। तो दोस्तों आज की हमारी ये छोटी सी वीडियो, छोटा सा vlog, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। और इस मोटर के हवाले से मज़ीद अपडेट्स लेने के लिए अगर किसी भाई ने लगानी हो तो हमसे राब्ता कर सकता है।